Hi everyone, welcome back to my channel Easy Learning with Deepti. आज हम डिस्कस करेंगे topic word problems. Word problems क्या होती हैं? जो वर्ड्स में लिखी होती हैं। आपको कुछ सिचुएशंस दी होंगी और आपको ये डिटरमिन करना होगा कि उन सिचुएशन में हमें क्या करना है, addition, subtraction, मल्टीप्लिकेशन या फिर डिवीजन। तो हम सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और हम इस क्वेश्चन को पढ़ के समझेंगे कि इसके अंदर इन चारों में से हमें क्या करना है। Amrita has six hundred eighty-five stamps. Her dad gave her two hundred fifty-nine more stamps. How many stamps does she have now? आपको कोई भी वर्ड प्रॉब्लम अगर सॉल्व करनी है तो सबसे पहले उसे हर एक लाइन को उसकी आपको समझना पड़ेगा। तो फर्स्ट लाइन में हमें ये बताया है कि अमृता के पास सिक्स हंड्रेड एटी फाइव स्टैम्प्स हैं। सेकेंड लाइन में हमें ये बताया है कि उसके डैड ने उसे two hundred fifty nine more stamps दे दी और हो गई उसके पास, मतलब पहले इतनी थी और फिर टू हंड्रेड फिफ्टी नाइन और ज़्यादा हो गई। How many stamps does she have now? तो इसके अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर हम क्या करेंगे, addition, subtraction, मल्टीप्लिकेशन या फिर डिविजन। कि अगर आपके पास दो स्टैम्प हैं और दो और मिल गई तो आप कैसे निकालेंगे कि आपके पास कितनी टोटल स्टैम्प्स हैं, ऐड करके। तो इसी तरह से इस क्वेश्चन में भी हम ऐड करेंगे। अब स्टेटमेंट कैसे बनानी है? स्टेटमेंट बनाना बहुत आसान होता है। सबसे पहले हम लिखेंगे number of stamps Amrita has is equal to six hundred eighty five plus number of stamps given by her dad is equal to two hundred fifty-nine. बस अब आप इसे ऐड कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। टोटल नंबर ऑफ स्टैम्प्स, ये आंसर हो गया आपका नाइन हंड्रेड फोर्टी फोर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Kriti had one thousand five hundred pieces of a puzzle. She fitted seven hundred fifty-nine pieces. How many more pieces does she have to need to fit so that the puzzle is solved. अगर आपके पास टेन पीसेस ऑफ पजल हैं, एक एक पजल है जिसमें कि टेन पीसेस हैं टोटल, आपने उसमें फोर पीसेस लगा दिए तो बाकी कितने पीसेस आपको लगाने हैं? तो इसमें कैसे सॉल्व करोगे? टेन माइनस फोर, तो आपको सिक्स पीसेस अभी और लगाने हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन में भी अगर one thousand five hundred total pieces हैं पजल के और seven hundred fifty nine pieces अभी लगा दिए हैं, तो बाकी बचे हुए कितने पीसेस लगाने हैं वो निकालने के लिए हमें one thousand five hundred minus seven hundred fifty nine करना पड़ेगा। मगर हम इसमें डायरेक्टली करके नहीं दिखा सकते, इसमें हमें स्टेटमेंट्स लिखना बहुत ज़रूरी है। तो हम इसे स्टार्ट करते हैं। स्टेटमेंट्स बहुत ईजी होती हैं। देखो total number of pieces puzzle के क्या है वही लिख देंगे हम। Total number of pieces is equal to one thousand five hundred minus she fitted seven hundred fifty-nine pieces minus number of pieces fitted. जो pieces fit कर दिए वो हम यहाँ पर इसमें से subtract करेंगे seven hundred fifty-nine। तो हमने इसे subtract करके आंसर निकाल लिया सेवन हंड्रेड फोर्टी वन। अब सेवन हंड्रेड फोर्टी वन क्या है, इसकी स्टेटमेंट लिखने के लिए हम लास्ट लाइन को रीड करते हैं। How many more pieces does she need to fit so that the puzzle is solved. तो number of pieces that need to be fitted is equal to seven hundred forty one. तो आज आपने क्या सीखा कि word problems करते हुए हमें हर एक सेंटेंस को ध्यान से पढ़ना है और फिर हमें डिटरमिन करना है कि इस वर्ड प्रॉब्लम के अंदर addition होगा, subtraction होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा या डिवीजन होगा। जब आप क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ जाएंगे तब आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि इसके अंदर करना क्या है। तो क्वेश्चन सबसे पहले समझने की कोशिश करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और वर्ड प्रॉब्लम समझाऊंगी। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। और अगर आपने अभी तक मेरे channel easy learning with Deepti को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। Thank you.